दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के सिंपली क्लिक credit card के बारे में। अब ये जो एसबीआई का सिंपली क्लिक credit card है, इसमें हाल फिलहाल अभी बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं, कुछ नई टर्म्स एंड कंडीशंस को भी ऐड किया गया है। अब इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि क्या नई टर्म्स एंड कंडीशन के बाद ये credit card में वो बात बची है या नहीं बची, क्या इस credit card को हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ये बात बिल्कुल ठीक है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ऊपर लोगों का एक ब्लाइंड ट्रस्ट है, हर कोई चाहता है भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एक credit card उसके पास हो। लेकिन सबसे पहले हमें इसके फीचर्स जानने भी तो जरूरी है भाई, ये जो एसबीआई का सिंपली क्लिक credit card है ये हमें क्या-क्या फीचर्स देता है और क्यों ये credit card इतना ज़्यादा डिमांड में है। देखो, सबसे पहली चीज़ भाई डिमांड में क्यों है, देखो इसकी जो ज्वाइनिंग फीस है वो है चार सौ निन्यानवे रुपये, ऐसे ही इसकी जो एनुअल फीस है वो भी है चार सौ निन्यानवे रुपये। अब यहाँ पे ज्वाइनिंग फीस भी ले रहा है, एनुअल फीस भी ले रहा है, लेकिन फिर भी इतना ज़्यादा डिमांड में क्यों है? उसका कारण ये है कि इसके फीचर्स कुछ ऐसे डिज़ाइन किए गए हैं कि आप आराम से अपनी ज्वाइनिंग फीस को भी ज़ीरो कर सकते हो और आराम से अपनी एनुअल फीस को भी आप ज़ीरो कर सकते हो। ये दोनों चीज़ें मैं बताऊंगा कैसे ये ज़ीरो होंगी, इसके फीचर्स में ही ये सब कुछ है। पर सबसे पहले इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स को देख लेते हैं। सबसे पहले तो एसबीआई का जो ये सिंपली क्लिक credit card है ये काम करता है रिवॉर्ड पॉइंट सिस्टम पे, और यहाँ पे चार रिवॉर्ड पॉइंट्स की जो वैल्यू है वो एक रुपए के बराबर बैठती है। ठीक है, तो ये रिवॉर्ड पॉइंट सिस्टम इसका ऐसे काम करता है। दूसरी चीज, इसका जो सबसे पहला फीचर है वो ये बोलता है कि एसबीआई के साथ, एसबीआई के ना कुछ ब्रांड्स के साथ टाई अप है। ठीक है, अगर आप इन ब्रांड से कोई भी सामान खरीदोगे तो आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे। अब एक तो ये लिखते ऐसे हैं ten x, five x, twenty x, पता नहीं ऐसे लगता है कस्टमर को देखने पे कि भैया टेन एक्स यानी दस गुना रिवॉर्ड पॉइंट्स मिल रहे हैं क्या? ऐसा कुछ भी नहीं है। सिंपल सी बात नहीं लिखेंगे कि ये नहीं लिखेंगे कि भाई आपको एक परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट कैशबैक कितना मिल रहा है, टेन एक्स, ट्वेंटी एक्स। और ये एसबीआई की कहानी नहीं है, ये हर बैंक के credit card की कहानी है। इतना कंफ्यूज करके, इतना गोलमोल करके लिखते हैं कि बंदा सोचता है यार वाह बहुत ज़्यादा कैशबैक दे रहा होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। देखो पहले तो ये देख लेते हैं ब्रांड कौन से हैं। ब्रांड्स हैं Apollo twenty four seven, book my show, Cleartrip, Domino's, easy dinner, Myntra, Yatra और नेटमेड्स। अगर आप इन ब्रांड से कोई भी सामान खरीदोगे तो सौ रुपए का खर्चा करने पर आपको टेन एक्स यानी टेन रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। एक रिवॉर्ड पॉइंट की जो वैल्यू है वो पच्चीस पैसे के बराबर है, यानी मैंने आपको बताया ना चार रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू एक रुपए के बराबर है। तो सौ रुपए का खर्चा करते हो अगर आप इन ब्रांड्स के ऊपर तो आपको ढाई रुपए का कैशबैक मिलेगा। यानी सौ रुपए का खर्चा करने पे ढाई रुपए का कैशबैक, यानी एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि मुझे ढाई परसेंट का कैशबैक तो मिलेगा अगर मैं ये जो एसबीआई के पार्टनर ब्रांड है इनसे अगर कोई भी सामान ऑनलाइन खरीदता हूं तो मेरे को ढाई परसेंट का सीधा सीधा कैशबैक मिलेगा। इसकी टर्म एंड कंडीशन कुछ भी नहीं है, कोई अपर लिमिट नहीं है, आप जितना मर्जी खर्चा करो इसके ऊपर आपको सीधा सीधा ढाई परसेंट का कैशबैक मिलता चला जाएगा। अब ढाई परसेंट ठीक है, मैं ये नहीं कहूंगा कि कम है, लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं है, मतलब आप बीच में रख सकते हो कि ठीक ठीक है, क्योंकि एसबीआई के दूसरे भी credit कार्ड्स हैं, जैसे एसबीआई का कैशबैक credit card हो गया आपका, और भी बहुत सारे credit कार्ड्स हैं जैसे एचडीएफसी का मिलेनिया हो गया, आईसीआईसीआई अमेजोन हो गया, फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक का फ्लिपकार्ट हो गया, यहाँ आपको पाँच पाँच परसेंट का भी कैशबैक मिलता है। लेकिन ठीक है, ढाई परसेंट है क्योंकि वैरायटी भी होगी, थोड़ी अलग अलग ब्रांड्स हैं। अगर किसी को इन ब्रांड्स की ज़रूरत है, अगर किसी का खर्चा इन ब्रांड्स के ऊपर है, तब ठीक है कि ढाई परसेंट का कैशबैक है, कोई टर्म एंड कंडीशन नहीं है, कोई अपर लिमिट नहीं है, ठीक है। अब आप इन ब्रांड्स को छोड़ दो, इसके दूसरे फीचर की बात कर रहे हैं। इन ब्रांड्स के अलावा अगर आप ऑनलाइन कहीं पे भी खर्चा करते हो तो सौ रुपए का खर्चा करने पर आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, यानी पांच रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। एक रिवॉर्ड, चार रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू एक रुपए के बराबर है, यानी सौ रुपए का खर्चा करने पर आपको one point two five rupees का कैशबैक मिलेगा। यानी मैं ये कह सकता हूं, ये कह सकता हूं कि ऑनलाइन इन ब्रांड्स को छोड़ दो जहां पे हमें ढाई परसेंट का कैशबैक मिल रहा था, इसके अलावा अगर मैं ऑनलाइन कहीं पे भी कोई भी खर्चा करता हूं तो मेरे को one point two five percent का कैशबैक मिल रहा है। देखो आसान भाषा में बैंक कभी नहीं लिखेगा। अगर बैंक ने आसान भाषा में लिखना होता तो सीधा बोलता ना कि भैया पार्टनर ब्रांड पे खर्चा करो ढाई परसेंट का कैशबैक, पार्टनर ब्रांड को छोड़ दो, ऑनलाइन कहीं पे भी खर्चा करो तो सवा परसेंट का कैशबैक। लेकिन नहीं, लिखेंगे क्या, पार्टनर पे करोगे तो टेन एक्स, टेन एक्स, और अगर कहीं पे करोगे ऑनलाइन तो फाइव एक्स। बंदा सोचता है यार पांच गुना कैशबैक, दस गुना कैशबैक, बम्पर ऑफर चल रहा है क्या? ऐसा कुछ भी नहीं है। साधारण भाषा में कोई बैंक नहीं लिख के आपको देगा, ठीक है जी। अच्छा, अब यहां पे ऊपर जो पार्टनर ब्रांड थे उसकी तो कोई टर्म एंड कंडीशन थी नहीं, लेकिन ऑनलाइन जो आप खर्चा कर रहे हो जहां पे आपको 1.25% का कैशबैक मिल रहा है, यहां पे इन्होंने अभी हाल फिलहाल टर्म्स एंड कंडीशंस जोड़ दी हैं। ये टर्म एंड कंडीशन क्या है, ये बोलता है कि अगर आप ऑनलाइन कोई भी खर्चा करते हो तो एक महीने में ज़्यादा से ज़्यादा आप दस हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स ही अर्न कर सकते हो। दस हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स यानी एक तरह से पच्चीस सौ रुपये का ही आप ज़्यादा से ज़्यादा कैशबैक महीने में अर्न कर सकते हो। लेकिन अगर मान लो आपने दस हज़ार से ज़्यादा रिवॉर्ड पॉइंट्स अर्न कर लिया, आपने खर्चा बहुत ज़्यादा कर दिया, तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद सौ रुपए का खर्चा करने पर आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स नहीं मिलेंगे, आपको सिर्फ वन रिवॉर्ड पॉइंट ही मिलेगा। यानी सौ रुपए का खर्चा करने के बाद अगर आपने लिमिट एक्सीड कर दी तो सिर्फ zero point two five percent का ही आपको कैशबैक मिलेगा। अच्छा, इसके बाद दो फीचर हो गए। पहला तो हो गया कि पार्टनर ब्रांड पे कुछ भी खर्चा कर रहा हूं ढाई परसेंट का कैशबैक। दूसरा फीचर हो गया कि ऑनलाइन कुछ भी खर्चा कर रहा हूं वन पॉइंट टू फाइव परसेंट का कैशबैक। तीसरा हो गया कि अगर रिटेल पे कोई भी खर्चा करता हूं, दुकान दुकान पे गया या कहीं पे भी कोई भी खर्चा किया, तो सौ रुपए का खर्चा करने पे सिर्फ वन रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा, यानी सौ रुपए का खर्चा करने पे सिर्फ जीरो पॉइंट टू फाइव रुपीज यानी पच्चीस पैसे का ही कैशबैक मिलेगा। अच्छा, अब एक टर्म एंड कंडीशन और ये है कि हम ऑनलाइन ये बोलते हैं ना कि मान लो आ, मैं रेंट पेमेंट करता हूँ, ठीक है, तो ऑनलाइन मैंने रेंट पेमेंट अपने लैंडलॉर्ड को भेज दिया, तो उस पर मेरे को फाइव एक्स नहीं मिलेगा। मैं ये नहीं कह सकता कि ये ऑनलाइन ट्रांजैक्शन है। या फिर अगर मैं बात करूं यूटिलिटी बिल पेमेंट्स की, जैसे कि मान लो बिजली का बिल भर दिया, पानी का बिल भर दिया, मोबाइल रिचार्ज करा लिया, यूटिलिटी बिल कोई भी अगर मैं पे कर रहा हूं उस पर भी मेरे को फाइव एक्स यानी कि सवा परसेंट का कैशबैक नहीं मिलेगा। यानी रेंट पे और यूटिलिटी पे सवा परसेंट का कैशबैक नहीं मिलेगा। सौ रुपये का खर्चा करने पर सिर्फ वन रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा, यानी सौ रुपये का खर्चा करने पर सिर्फ मेरे को zero point two five percent का ही कैशबैक मिलेगा। ये भी इसकी ताजी ताजी नई टर्म एंड कंडीशन ऐड की गई है, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा ये बोलते हैं कि अगर मान लो आप वॉलेट लोडिंग करते हो, ठीक है, मान लो आपने एसबीआई के सिंपली क्लिक credit card से पैसा उठाया और डाल दिया जी पेटीएम के वॉलेट में, पैसा उठाया credit card से डाल दिया अमेजोन के वॉलेट में, ये वाला केस पकड़ लो। या फिर अगर आपने एसबीआई के credit card से कैश विड्रॉ कर लिया जी एटीएम में जा करके, तो इस केस में मतलब चाहे कैश विड्रॉ करो या फिर वॉलेट लोडिंग करो, इस केस में एक रुपये का भी आपको कैशबैक नहीं मिलेगा, ठीक है जी। अच्छा, अब बात आती है कि ये कैसे माफ़ कराएं। चार सौ निन्यानवे रुपये जो हमने ज्वाइनिंग फीस पे करी है और चार सौ निन्यानवे रुपये जो मैं एनुअल फीस पे करूंगा वो कैसे माफ़ कराएं। देखो, जो ज्वाइनिंग फीस है चार सौ निन्यानवे रुपये की, वो तो कुछ ऐसे माफ़ होएगी कि जैसे ही जिस दिन भी आपके पास ये credit card आ जाएगा एसबीआई का सिंपली क्लिक वाला, उसके आ, क्या बोलते हैं थर्टी डेज के अंदर अंदर आपको जो है अमेजोन का एक गिफ्ट वाउचर मिलेगा, ठीक है। इसकी कोई टर्म एंड कंडीशन नहीं है। ये जो अमेजोन का गिफ्ट वाउचर है इसे आप आराम से अमेजोन डॉट इन पे जाना, वहाँ पे कोई भी सामान खरीदना, पाँच सौ रुपये का आप आराम से वहाँ पे उसे यूज़ कर सकते हो। तो एक तरह से आपकी ये जो ज्वाइनिंग फीस है ये तो मैंने करवा दी माफ़, ठीक है। उसके अलावा जो हम एनुअल फीस पे कर रहे हैं चार सौ निन्यानवे रुपये की, ये एनुअल फीस आपकी तब माफ़ होएगी अगर आप साल भर में एक लाख रुपये का अगर खर्चा कर लेते हो तो आपकी एनुअल फीस भी कंप्लीटली वेव ऑफ हो जाएगी, कोई एनुअल फीस आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है। और एक लाख रुपए साल भर में आराम से खर्च हो जाते हैं। अगर आप के नॉर्मल भी खर्चे हैं थोड़े बहुत थोड़े बहुत, तो लाख रुपए आराम से खर्च हो जाते हैं, तो आप आराम से अपनी जो एनुअल फीस है उसे भी माफ़ करवा सकते हो। बाकी एक चीज़ और ये है कि इसके आगे फीचर्स देखें उससे पहले इसका जो अप्लाई करने का लिंक है एसबीआई का सिंपली क्लिक का, ये भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ताकि आसानी के साथ आप, अगर आपको लगता है कि आपके लायक ये फीचर्स हैं तो ही अप्लाई करना, अदरवाइज इग्नोर कर देना। बाकी जो लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसके अलावा ये बोलता है कि अगर कोई भी सामान आप पच्चीस सौ रुपये से ज़्यादा का मंगवाते हो, ठीक है, तो इसे ईजिली ई एम आई में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो कुछ खास फीचर नहीं है, ये हर कोई दे ही देता है, ठीक है। अच्छा, ये बोलता है कि अगर साल भर में आप एक लाख रुपए का खर्चा करते हो, ठीक है, ये तो चैप्टर अलग है कि आपकी फीस माफ हो जाएगी, ये तो अलग ही चीज़ है। इसके अलावा ये माइलस्टोन बेनिफिट की बात कर रहा है, अगर आप साल भर में एक लाख रुपए का खर्चा करते हो तो इस केस में आपको एक गिफ्ट वाउचर मिलेगा दो हज़ार रुपये का। किसका मिलेगा? क्लियर ट्रिप का, क्लियर ट्रिप का गिफ्ट वाउचर मिलेगा। अच्छा, ये बोलता है माइलस्टोन बेनिफिट में ही अगर आप साल भर में दो लाख रुपए का खर्चा कर लेते हो तो आपको हम दो वाउचर देंगे दो दो हजार रुपए के, ठीक है। किस चीज के देंगे? देंगे क्लियर ट्रिप के ही, लेकिन दो वाउचर मिलेंगे। लेकिन अब इसकी भी एक टर्म एंड कंडीशन है। पहली चीज तो ये क्लियर ट्रिप क्या है? क्लियर ट्रिप एक ऐसी वेबसाइट है भाई जहां पे आप जा करके फ्लाइट की बुकिंग, होटल की बुकिंग, घूमने फिरने से रिलेटेड आप एक तरह से प्री प्लानिंग कर सकते हो ना कि भैया फ्लाइट की बुकिंग कर ली, क्लियर ट्रिप से करा ली, होटल की बुकिंग करा ली, ऐसा।
लेकिन ये जो आपको माइलस्टोन बेनिफिट में क्लियर ट्रिप के वाउचर मिल रहे हैं, इसकी टर्म एंड कंडीशन ये है कि आप ये वाले जो दो हज़ार रुपये हैं, इससे सिर्फ और सिर्फ क्लियर ट्रिप पे जाके फ्लाइट की बुकिंग ही कर सकते हो, यानी टिकट बुक कर सकते हो सिर्फ आप, होटल वोटल की बुकिंग नहीं कर सकते। अब फ्लाइट चाहे आप भले ही डोमेस्टिक बुक करो या भले ही इंटरनेशनल बुक करो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप इससे होटल वोटल की या और कोई खर्चा क्लियर ट्रिप पे नहीं कर सकते, सिर्फ और सिर्फ फ्लाइट की बुकिंग ही कर सकते हो। अच्छा, दूसरी टर्म एंड कंडीशन ये है, कई बार क्या होता है जब हम क्लियर ट्रिप पे जाते हैं ना, तो वहाँ ऑलरेडी क्लियर ट्रिप कुछ ना कुछ वो दे रखा होता है क्लियर ट्रिप ने कि भैया हज़ार रुपये वैसे अपनी तरफ से ही मैं डिस्काउंट दे रहा हूँ, आप फ्लाइट की बुकिंग कर लो। तो अगर मान लो कभी ऐसा रहा कि हज़ार रुपये क्लियर ट्रिप खुद ही डिस्काउंट दे रहा है, तो आप ये नहीं कह सकते कि हज़ार तो मेरे को यहाँ मिल जाएगा, दो हज़ार रुपये का मेरा कूपन यूज़ हो जाएगा, तो चलो जी तीन हज़ार रुपये का डिस्काउंट। क्लब नहीं कर सकते। या तो आप क्लियर ट्रिप के हज़ार रुपये यूज़ करो या फिर आप दो हज़ार रुपये जो आपको एस बी आई ने वाउचर दिया उसे यूज़ करो, क्लबिंग नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो खैर इसका ये फीचर था, ठीक है, ये फीचर भी अगर आप लाख रुपए खर्चा करते हो, लेकिन बात ये भी है कि आप फ्लाइट की बुकिंग भी तो आपकी नीड में होनी चाहिए। भाई credit card लेने का तभी फ़ायदा है कि आप देखो ना फीचर्स आपके लायक हैं तो ही आपको लेने का फ़ायदा है, ठीक है जी। अच्छा, उसके अलावा वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर है, ये लगभग हर बैंक देता है, और इसके अंदर भी लिमिटेशन ये है कि कम से कम पाँच सौ रुपये की ट्रांजेक्शन होनी चाहिए पेट्रोल पंप पे, और ज़्यादा से ज़्यादा तीन हज़ार की, इसके बीच की होएगी तभी आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलेगा, और महीने में ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये का ही आप फ्यूल सरचार्ज वेवर ले सकते हो, ठीक है जी। अच्छा, एक एड ऑन कार्ड की फैसिलिटी ये देता है। एड ऑन कार्ड का सिंपली मतलब ये है कि मान लो आपके पास एस बी आई का ये सिंपली क्लिक credit card है, इसकी लिमिट है पचास हज़ार रुपये, ठीक है। अब आप के घर पे आप चाहते हो कि आपके फादर को भी credit card होना चाहिए और आपकी मदर के पास भी credit card होना चाहिए, और आपके फादर और आपकी मदर कोई भी ना आईटीआर भरते हैं ना सिबिल स्कोर अच्छा है, मान लो सब एकदम, क्योंकि एज्ड है, कभी आईटीआर भरे नहीं और ऐसा, लेकिन आप चाहते हो कि इन दोनों के पास credit card हो, तो आप अपनी लिमिट को बाइफर्केट कर सकते हो। आप ये कह सकते हो अपने बैंक को कि दो credit card और दिए जाएं, एक आपके फादर को और एक आपकी मदर को। तो ऐसे में आप बैंक को ये कह सकते हो कि मेरी लिमिट पचास हज़ार से घटा के थर्टी थाउजेंड कर दो, दस हज़ार की लिमिट मेरे फादर को दे दो और दस हज़ार की लिमिट मेरी मदर को दे दो। नया credit card आ जाएगा फादर के नाम पे, नया credit card आ जाएगा मदर के नाम पे, लेकिन फादर और मदर दोनों में से कोई भी अकाउंटेबल नहीं होगा कल को वो अपना पैसा वापस अगर नहीं भरते तो। सारी जवाबदेही पचास के पचास हज़ार की रहेगी आपके पास ही, लेकिन हाँ एक एक credit card आप अपने फैमिली मेंबर्स को दिलवा सकते हो, एक दिलाओ, दो दिलाओ, तीन दिलाओ, आपकी ही लिमिट को बाइफर्केट कर दिया जाएगा, आपकी लिमिट कम हो जाएगी, आपकी लिमिट में से कुछ कुछ जो पैसा है वो आपके फैमिली मेंबर्स को दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये एड ऑन जो ये credit card का जो एड ऑन फीचर है ये इसके अंदर मिल जाता है। बाकी एनुअल फीस रिवर्सल हम देख चुके हैं कि साल भर में अगर लाख रुपए का खर्चा करते हो तो हमारी जो एनुअल फीस है वो माफ़ करवाई जा सकती है। तो ये था एक छोटा सा analysis S B I simply click credit card के ऊपर। तो लास्ट में एक बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपको ये लगता है कि वीडियो देखने के बाद ज़रा सा भी वैल्यू एडिशन आपकी लाइफ में हुआ है, ज़रा सी भी अगर आपकी नॉलेज एनहांस हुई है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। बाकी मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.